एक अनाथ लड़की अनाथ आश्रम में रहती है, वो वहाँ पे एक ऐसे लिखती है और वो इतना प्रभावशाली होता है कि वहाँ के ट्रस्टी को वो पसंद आता है और वो उसे वहाँ से निकाल कर एक कॉलेज में एडमिशन करा देते हैं। आगे की स्टोरी आप इस बहुत अच्छे लेसन से पढ़ेंगे, लेकिन उसके पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। चलिए, डैडी लॉन्ग लेग। अब मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है कि वो लड़की जो है अनाथ है, लेकिन ट्रस्टी ने बोला था कि मैं तुम्हारे एजुकेशन का पूरा खर्चा करूँगा, लेकिन तुमको उसके बदले में हर महीने मुझे एक चिट्ठी लिख के तुम क्या महसूस कर रही हो वहाँ पे वो लिखना है। तो यहाँ पे देखिए, ये जो mister daddy long leg Smith है, ये एक्चुअली इसका इमेजिनेशन है। वो एक ट्रस्टी है जिसने इसका पूरा खर्चा किया है कॉलेज का और इसे हॉस्टल में भेज दिया है। तो यहाँ पे देखिए, फर्स्ट अक्टूबर को वो ये चिट्ठी अपने डैडी को, मतलब उसे वो डैडी समझती है, और लॉन्ग लेग इसलिए कि जब उसने एक दिन उसे चुपके से देख लिया था तो उसके पैर बहुत लंबे लंबे थे, इसलिए वो उसे डैडी लॉन्ग लेग स्मिथ बोलती है। तो वो बोलती है कि डैडी, आपने जहाँ पे मेरी एडमिशन कराई है, जहाँ पे मैं रह रही हूँ, वो हॉस्टल, वो कॉलेज, ये सारी प्लेसेस बहुत अच्छी है। मैंने और आपने भी इमेजिन नहीं किया था इतनी मैं हैप्पी यहाँ पे अपने आप को फील कर रही हूँ। ये एक लेटर में वो अपने डैडी को, मतलब उस ट्रस्टी को बताना चाहती है। उसके बाद में वो अपना जो होम है, मतलब वो हॉस्टल को अपना होम बोल रही है, और वहाँ पे जब वो रहती है तो वहाँ का किस्सा, वहाँ की बातें वो बताना शुरू कर देती कि उसने ड्रीम में भी नहीं सोचा था कि उतन उसको इतनी बड़ी रूम उसको मिल जाएगी। और वो बोलती है कि पापा, मैं नीचे नहीं, मैं ऊपर टावर वाला जो फ्लोर होता है वहाँ पे टॉप वाले फ्लोर पे रहती हूँ। मेरे साथ और तीन लड़कियाँ भी है, मेरे रूम में नहीं रहती है, अलग-अलग रूम में रहती है, लेकिन देखो है। तो उसमें से एक जो स्पेक्स पहन के जो मुझसे बड़ी है, वो हमेशा मुझे बोलती रहती है चुप बैठो, चुप बैठो, जितना हो सके साइलेंस रखो। वो सीनियर है हम लोगों से, मुझसे तो बहुत सीनियर है। ये यहाँ पे जिक्र करना बिल्कुल ना भूली है। उसके बाद में वो और दो लड़कियों के बारे में बोलती है कि जो एक है फ्रेशमैन है जिसका नाम सैली मैकब्राइड है और दूसरी जूलिया रुदलेज पेंडलटन है। और इन दोनों के, ये दोनों एक कमरे में रहते हैं। वहाँ पे तीन कमरे हैं, एक कमरे में अपनी जो जरूर जरूदा है वो रहती है, दूसरे कमरे में वो सीनियर लड़की ये सैली और उसकी जो फ्रेंड है जूलिया। तो जूलिया के बाल रेड कलर के हैं और उसका नोज़ है वो थोड़ा सा टर्न और सीधा है, ऐसे वो बोलती है। वो फ्रेंडली है, सैली जो है ये फ्रेंडली नेचर की है। लेकिन जूलिया, हाँ जूलिया जो है ये आ, बिल्कुल न्यूयॉर्क के फर्स्ट फैमिलीज़ में से आई है और अभी तक मैंने और उसने एक दूसरे को इतना नोटिस नहीं किया है कि उसके बारे में मैं लिख सकूँ, पर हालाँकि ये ऐसे है कि ये थोड़ा प्राउडी लड़की है जूलिया जो है, वो दोनों एक एक ही कमरे में रहते हैं तो सीनियर और वो दोनों और मैं, हम ऐसे तीनों भी अलग अलग ऐसे रहते हैं। तो जन जनरली ये दोनों लड़कियाँ जो है वो एक दूसरे तो वो बताना चाहती है कि ये जो फ्रेंड फ्रेश मैन है, ये ये हमेशा डरपोक लड़कियाँ रहती है और इसीलिए हमेशा उनको कोई ना कोई अपने साथ चाहिए। तो ये बताना बिल्कुल नहीं भूली है यहाँ पे ये लड़की। और आगे देखिए क्या क्या हो रहा है। तो ये यूजुअल जो थिंग्स होते हैं कि जैसे कि आ, अच्छा हुआ आपने मेरा मेरा जो प्लेस है ये प्रॉपरली आपने रजिस्टर किया है। मैंने ऐसे सोचा भी नहीं था कि ऐसे होगा करके। मैं कभी दूसरे लड़कियों के साथ मिली जुली नहीं हूँ ना तो शायद से ऐसे हो सकता है कि अगर मुझे ऐसे कहीं माहौल में डाला होता तो शायद से मेरे लिए बहुत हार्ड गया होता। लेकिन अब मैं जो सिंगल इस रूम में रह रही हूँ, इसमें फ़ायदे बहुत है। और वो बता रही कि मेरा जो रूम है, ये रूम अकेला इकलौता है, ऐसा है कि जिसकी नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर में है ना, एक कॉर्नर में है। तो इसके कारण मुझे क्या हो गया, मुझे दो दो विंडो मिल रही है और दोनों विंडो में से मैं बाहर का नज़ारा बहुत अच्छे से देख सकती हूँ। ये लड़की यहाँ पे लिख के अपने वो पापा जो है, वो ट्रस्टी पापा जिन्होंने ये शर्त रखी है कि मुझे कुछ नहीं, खाली तुम्हारा पूरा महीने का तुम क्या महसूस कर रहे हो वो बताना है। तो यहाँ पे देखिए ये सारी चीज़ें वो उसको बता रही है। बाद में बोलती कि हाँ फ़िलहाल तो मैं अपने आप को यहाँ पे बहुत अलोन महसूस कर रही हूँ। पर मैंने ये पहला चांस है मुझे कि मैं अपने आप को इतना अच्छे तरीके से जान सकती हूँ और अपने आप को दुरुस्त करने के लिए मेरे में क्या पोटेंशियल और होना चाहिए उसको इम्प्रूव करने के लिए मैं यहीं पे कोशिश कर सकती हूँ। तो अब मंडे का तो कंप्लीट हो गया है, चलिए अब ट्यूसडे का देखते हैं। ये एक डायरी के जैसे है तो वो डायरी में जैसे लिखते हैं वैसे लिख रही है। एंड वो बोलती कि आज फ्रेशमैन जो है उनका बास्केटबॉल का टीम और मुझे भी यहाँ पे चांस मिला है उनके साथ खेलने के लिए। तो चलिए बास्केटबॉल की तरफ़ जाते हैं और यहाँ पे वो बताना बिल्कुल नहीं भूली है कि एक्चुअली ये जो है, ये लड़कियाँ टॉल है या हाइटेड है, मैं तो उनमें टेंगू हूँ। अब देखते हैं और क्या है। और वो बोलती है कि मैं, मेरा जो है मुझे वो तो हवा में बॉल को लहराएँगे, मैं तो नीचे रहूँगी, लेकिन मेरा काम जो है वो भी इजी नहीं है। बहुत टफ जॉब मुझे आ, मिल मिल गया है यहाँ पे बास्केटबॉल की टीम में। तो ऐसे वो बोल रहे हैं, हवा में लहराता हुआ बॉल मुझे नीचे से खस, पैरों से खिसकाना है, उसे यहाँ वहाँ भेजना है, ये बास्केटबॉल का कमाल रहता है और वो मुझे करना पड़ेगा।
तो ऐसे बास्केटबॉल के बारे में वो बोल रही कि अब जो है आ, मुझे तो मतलब ये जो सारी चीज़ें हैं ये एक दिन में तो नहीं आएगी, उसके लिए मुझे जो है वो एथलेटिक जो फील्ड होता है वहाँ पे आफ्टरनून के टाइम में जाके मुझे बहुत प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। उसका लोड भी इसके मतलब पढ़ाई है, पढ़ाई के बाद में आपको डायरी लिखनी है, उसके बाद में रूम का साफ़ सफाई और ये फिर प्रैक्टिस भी। और वो बोल रही कि ये मतलब देखो मैं बहुत लॉन्ग लेटर लिख रही हूँ, इसका मतलब ये नहीं है कि मैं आपको पूरा मतलब जितना जितना मैं अपने आप को लर्न कर रही हूँ वो सारी चीज़ें वो यहाँ पे शेयर कर रही हूँ। और वो बोलती कि मुझे लग रहा है कि मैंने कुछ भी नहीं छुपाना चाहिए। और फिर वो बोलती कि देखिए कि मैं आ, मतलब मैं सात सात घंटे तक ये सब काम करती रहती हूँ। उसके बाद में जी जो मेरे क्लोथ्स है वो भी मैं फील्ड्स के ऊपर जाके अपना काम करती रहती हूँ। अलग अलग एक्टिविटीज़ रहती है मेरी, वो भी मुझे करना पड़ता है। तो ऐसे मत समझिएगा कि आ, मतलब मैं आप लोगों के लिए कुछ नहीं कर सकती हूँ, ऐसे नहीं है। आपकी सारी कंडीशंस मैं पूरी करूँगी, आशा है। और वो जेरूशा अबॉट नाम का लिख जो है वो यूअर्स ऑलवेज ऐसे लिख देती है। ये तो रात के नौ बज चुके हैं। अब उसने अपनी डायरी क्लोज कर दी है। उसके बाद में अब देखते हैं वो क्या करती है। तो तब भी जो उसकी फ्रेंड है सैली, सैली थोड़ी फ्रेंडली नेचर की है, वो फ्रेशमैन, वो आती है और टक टक करती है उसके डोर पे। अब देखना पड़ेगा वो क्या बोलती है। तो जब जो ये जरू जेरूशा है वो जेरूशा उसको बोलती है तो वो खुद बताना शुरू कर देती कि तुम तुम तो बहुत होम सिक हो, मतलब घर के अंदर ही रहना पसंद करती हो, बाहर जाना नहीं पसंद करती हो, कि तुम्हें यहाँ पे अच्छा नहीं लग रहा है क्या। वो ऐसे जो डेली रूटीन वाला जो चीज़ होती है कि कैसे क्या, तब ये जरूशा जो है, ये जेरूशा उसे स्माइल दे के बोलती है, थोड़ा सोचती है, क्योंकि वो एक अनाथ लड़की है। अनाथ लड़की जब कॉमन लड़कियों के साथ आके रहती है तो वो क्या महसूस करेगी, क्या बताएगी, उसके लिए थोड़ा हार्ड है, फिर भी वो बताती है। फिर बाद में आप देखिए फर्स्ट अक्टूबर को अब डायरेक्ट यहाँ पे टेंथ अक्टूबर दिया है और वो लेटर फिर से लिखना शुरू कर देती है कि डियर डैडी, अब यहाँ पे देखिए उसने बोला है कि माइकल एंगलो के बारे में आपने कभी सुना है क्या। तो उसके उसके रीडिंग में उसका एक मतलब फेमस आर्टिस्ट है ये इटली के, और ये मिडल एज में थे। तो इनके बारे में ये फेमिलियर कराना चाहती है अपने ट्रस्टी को और उसे जिसे वो डैडी कहती है। बाद में वो बोलती है कि इंग्लिश लिटरेचर का जो पीरियड हो रहा था वहाँ पे सब लोग हंस रहे थे और मैं अपने आप को बड़ी शर्मिंदा फील कर रही हूँ। तो ये मेरे लिए बहुत इम्प्रेस इम्प्रेस फील हो रहा था क्योंकि पूरी क्लास हंस रही थी मेरे ऊपर। अब क्या हुआ है कि एर्चेंगेल ऐसे मुझे सुनाई दिया था। और एक्चुअली यही मेरे लिए ट्रबल बात हो गई थी कि ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं कि जो मैं एक्सपेक्ट करती हूँ वो मुझे पता ही नहीं है और जो कॉलेज में सभी को पता है वो मुझे क्यों नहीं पता है, इसका ही मुझे शेम होता है। मुझे बहुत सारी चीज़ें सीखनी ही नहीं है या मैं सीखना नहीं चाहती हूँ, पता नहीं, लेकिन ये सारी चीज़ें मुझे शर्मिंदा बहुत बार करती है और सब लोग जब हँसते हैं मेरी तरफ़ देख के तो मुझे बहुत बुरा लगता है कि मेरी मतलब मैं, मैं बहुत सारे मिस्टेक्स अननोइंगली कर जाती हूँ। मुझे पता भी नहीं चलता है धीरे धीरे क्या मतलब कैसे। तो अब वो बोलती है कि मुझे ना मेंशंस किया जाता है कि जैसे कि मॉरिस मैटरलिंग्स ऐसे। तो जो फ्रेशमैन है वो है क्या ये मॉरिस मैटरलिंग्स? तो लोग बहुत बुरी तरीके से इसका जोक बनाते हैं। मुझे ना बाहर के जग के बारे में, उनके नाम के बारे में वो कुछ भी पता नहीं है। कैसे मुझे जीके बहुत कम है, जनरल नॉलेज बहुत कम है। मैं जो पुस्तकी कीड़ा हूँ, बुक में जो लिखा है वो अच्छे से रीड करके याद करके मुझे सारी चीज़ें पता है। लेकिन बाहर में जो अलग अलग लोग हैं, अलग अलग एक्टिविटीज़ में करते हैं, उसका नॉलेज बहुत कम होने के कारण जब कोई उसका नाम लेता है तो मुझे मुझे ना पसंद ही मतलब पता ही नहीं चलता है वो क्या बोल रहे हैं। मैंने मेरे रूम को बहुत अच्छी तरीके से डेवलप किया है, फर्निश किया है और वो बताना भूली नहीं है कि यहाँ पे देखो ब्राउन एंड येलो कलर का जो है आपको कॉम्बिनेशन यहाँ पे दिख जाएगा। और कॉम्बिनेशन दिखते समय वो बोलेगी कि आ, मेरी जो रूम का वॉल है वो इतना ज़्यादा डार्क कलर में नहीं है, लेकिन मैंने उसके लिए फिर कर्टन्स लाए हैं जो येलो डेनिम कलर में है, बाद में कुशन्स है उसको भी येलो कलर लगा का कवर लगा के है। उसके बाद में उसने बोला कि महोगनी लकड़ी से बना हुआ डेस्क है जो मैंने थ्री डॉलर में सेकंड हैंड है वो, तो थ्री डॉलर में मुझे आसानी से मिल गया था। और बाद में वो बोलती है कि रेटन चेयर जो है वो भी मुझे बैठने के लिए मैंने ले लिया है। ब्राउन रग यहाँ पे वो बताना भूली नहीं है, जहाँ पे उसने इनके डार्क भी मिडल मिडल में डाल दिए हैं और वो हमेशा वहाँ पे चेयर पे बैठकर और खड़ा होके वो अपने काम किया करती है। ये सारी चीज़ें वो यहाँ पे अपने डैडी को बताती है। मैं वो भूली नहीं है सैली मैकब्राइड के साथ जो वो हमेशा कहीं ना कहीं कुछ चीज़ें लेने के लिए जाती है और जो मतलब वहाँ पे ना ऐसे जो पुरानी चीज़ें होती है, नई चीज़ें होती है, उनका ना ऐसे दुकान रखता है जो कम दाम है, जब ज़्यादा दाम है ऐसे में सेल के जैसे वहाँ पे मिलता है। तो मैं मोस्टली उसके साथ जाती हूँ। उसकी चॉइस बहुत अच्छी है और वो मेरे से बहुत फ्रेंडली क्लोजली रहती है। पहली बार ज़िंदगी में मैंने ऐसा कुछ खर्चा किया है जिसका फाइव डॉलर बिल आ गया था और मतलब मैं ये देते समय मुझे पहली बार ऐसे अपने आप को बहुत अच्छा फील हो रहा था।
आप आप मुझे बोलोगे कि आजकल मैं ये सारी चीज़ें ना अफोर्ड करने लग गई हूँ, अलाउंस जो है इसका मैं मैं दे दूँगी, मैं, मुझे पता है कि आप मेरे लिए सब खर्चा पढ़ाई के लिए कर रहे हैं। तो उसकी भी उसको मतलब फ़िक्र हो रही है। और बाद में वो बोलती कि सैली जो है ये बहुत इम्पो एंटरटेनिंग पर्सन तो है इस दुनिया की, लेकिन जूलिया जूलिया जो है वो पता नहीं वो क्यों मेरे से अलग अलग रहती है, चुप चुप के मुझे देखती रहती है, मुझसे जलसी जलसी फील कर रही, क्योंकि जैसे वो आई है वैसे सैली ने जूलिया को छोड़ दिया है और जूलिया जूलिया अकेली पड़ रही है, पता नहीं। तो सैली जो है ये इतनी फ़नी है, इतनी हँसी मजाक वाली है, और जूलिया इतना बोरिंग क्यों है, वो हमेशा हर चीज़ को एकदम लाइटली क्यों नहीं देखती है, मजाक से अंदाज से क्यों नहीं देखती है। दुनिया में आई है तो क्या है भाई, दो चार साल की बात है, पढ़ाई के लिए हम हॉस्टल में रह रहे हैं तो एक दूसरे से प्यार से बात करने से प्रॉब्लम क्या है। लेकिन शायद से जूलिया को ये सारी चीज़ें पता नहीं, हम दोनों ऐसे पैदा हुए कि जैसे दुश्मनी निभाने के लिए पैदा हुए, पता नहीं मैंने उसके जन्म से कुछ खाया होगा शायद से, इसीलिए वो मेरे से स्ट्रेंजली बिहेव कर रही है। Like that one she was writing in the in the letter to that daddy. और उसके बाद में वो बोलती है कि डैडी अब आप लोगों, आपको मेरा जो पढ़ाई है उसके बारे में भी मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ। आप बहुत देर से उसके लिए रुक के रहेंगे कि ये सब हॉस्टल का फ्रेंड लोगों का बता रही हूँ। उसके बाद में वो फर्स्ट शुरू कर देती है कि लैटिन, लैटिन जो है वो उसके बाद में वो बताती है कि लैटिन मतलब सैनी सेकंड पनिक वॉर जो था हनीबल एंड उसके बीच में जो फोर्सफुली वो लेक ट्रिजेम्स लास्ट नाइट हुआ था उसके बारे में वो जिक्र करना चाहती है यहाँ पे। और वो बताती है उसको, मतलब वो डैडी को आ, कि ये जो है ये मतलब रोमन्स की तरफ से हुआ था, तो ये गलत है, अच्छी बात नहीं है, लेकिन फिर भी वो बताती है। उसके बाद में वो बोलती है कि आ, ये जो बैटल है ये एक इनका मॉर्निंग तक चला था और बुरी तरीके से रोमन्स को ट्रीट किया गया था। ये सारी चीज़ें वो यहाँ पे बता रही है, लेटर में लिख लिख के सारी चीज़ें बता रही थी। सेकंड जो है वो फ्रेंच है, ट्वेंटी फोर पेजेस, हाँ twenty four pages of three must musketeers and third conjugations and irregular verbs. तो यहाँ पे मस्केटियर्स है, ये सारी चीज़ें वो यहाँ पे लिख रही है। पढ़ाई के बारे में भी उस डैडी को वो सारी चीज़ें बताना चाहती है। उसके बाद में थर्ड है ज्योमेट्री है।
ज्योमेट्री में उसने क्या फिनिश किया है, तो वो बोलती है कि मैंने सिलेंडर्स फिनिश किया है और बाद में अभी कोन को पढ़ना चाहती हूँ, उसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन इकट्ठा कर रही हूँ। Like that one she was telling that French है, लैटिन है, ज्योमेट्री है और उसके बाद में इंग्लिश। इंग्लिश में क्या पढ़ाई हो रही है, तो इंग्लिश में वो बोल रही है कि इंग्लिश की पढ़ाई तो रोज़ ही हो रही है, उसमें ना मेरा जो राइटिंग का जो स्टाइल है वो इम्प्रूव कर रही हूँ और क्लियर के साथ और ब्रेविटी के साथ मैं अब राइटिंग सुधार रही हूँ, रीडिंग सुधार रही हूँ और मेरी पढ़ाई जो है वो और दिन ब दिन इम्प्रूव हो रही है। फिजियो फिजियोलॉजी, तो यहाँ पे देखिए वो बोल बोल रही है कि अपने फिजियो फिजिक्स जो रहता है उसके बारे में बोल रही है कि डाइजेस्टिव सिस्टम जो है उसका, उसके बारे में वो पैंक्रियाज है, बाइल्स है, ये ये जो है वो नेक्स्ट टाइम में बताएगी, लेकिन अभी वो डाइजेस्टिव सिस्टम का जो पढ़ाई हो रही है उसका वो चालू है। उसके बाद में बोलती है कि अब मैं अच्छे तरीके से पढ़ना स्टार्ट कर दी हूँ और आप लोगों को एक पढ़ी लिखी, एक एजुकेटेड जेरूसा बोट मिल जाएगी जो अपने अनाथ आश्रम से आपने मुझे यहाँ पे पढ़ाई के लिए भेजा था। वो तो मैं आपका एहसान कभी ज़िंदगी पर नहीं भूलूँगी, लेकिन डैडी अगर आप शराब पी रहे हैं तो मैं आपको इस लेटर से अब बताना चाहती हूँ कि शराब लीवर के लिए बहुत ही हानिकारक है, तो आप अगर पीते हैं तो तुरंत बंद कर दीजिए, ऐसे वो जेरूसा दत्ता बताती है। तो आप भी ऐसे ही कीजिएगा दोस्तों। मेरी स्टोरी देखिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।